जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार Him Rakshak यूट्यूब चैनल पर। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे, आप सभी को पता है Physical से पहले होगा Dope Test. आखिर होता क्या है Dope Test, Doping kya hoti hai, क्यों कंडक्ट करा रही है ये हिमाचल प्रदेश पुलिस, इसके पीछे रीज़न क्या है, सब कुछ आज की वीडियो में बात होगी। यदि आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो आपको इसी प्रकार की जानकारियाँ, इसी प्रकार के इंफॉर्मेशन और अच्छे अच्छे Mock Test पेपर, अच्छा कंटेंट Him Rakshak पर प्रोवाइड किया जाता है। इसलिए आपने चैनल पर बने रहना है, चैनल को SUBSCRIBE किए बिना बिल्कुल नहीं जाना है। चलिए देख लेते हैं Doping kya hoti hai. ये देखिए डेफिनेशन क्या है Doping की। ऐसा कोई सब्सटेंस, जैसे हो गया स्टेरॉइड या फिर ऐसी कोई टेक्निक जिससे किसी भी एथलेटिक की परफॉर्मेंस इलीगली इम्प्रूव होती है, उसे हम कहते हैं Doping. ठीक है, इसी का यूज़ करके जो खिलाड़ी हैं वो अक्सर अपने परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने का इलीगल रास्ता, इसे इस रास्ते को अपनाते हैं। बट ये सही नहीं है, ये इलीगल है। आप सभी को पता है इस बार जो आपकी भर्ती है पुलिस की, उसमें आपकी दौड़ जो है वो उसमें टाइम भी कम दिया गया है और हाई जंप लॉन्ग जंप उसमें भी थोड़ी-थोड़ी बढ़ोतरी की गई है। ठीक है, और इसमें चांसेस हैं कि बच्चे Doping कर सकते हैं या फिर नशा करके, जैसे कई बार होता है, आपने देखा भी होगा आर्मी में, आर्मी की दौड़ से पहले कुछ दवाइयाँ वगैरह या टीके इंजेक्शन वगैरह लगाते हैं। ऐसा ना हो, ऐसा इसी चीज़ को रोकने के लिए हिमाचल प्रदेश पुलिस ने इस बार Dope Test करने का निर्णय लिया है। Dope Test से क्या फ़ायदा होगा, क्यों ये लागू किया गया है, ताकि नशा जो है इसे रोका जा सके, नशे की रोकथाम हो सके, क्योंकि नशेड़ी जो हैं वो हिमाचल प्रदेश पुलिस में कभी भी भर्ती नहीं हो सकते हैं, क्योंकि हमारा काम ही है नशे को रोकना। ठीक है, इसीलिए नशे को रोकने के लिए हिमाचल प्रदेश पुलिस ने एक बेहतरीन कदम उठाया है, ताकि हमें पहले ही Physical टेस्ट के टाइम ही पता चल जाए कि कौन बंदा नशा करता है या फिर कौन बंदा नशा करके आया है, उसको वहीं पर पकड़कर वहीं से बाहर का रास्ता दिखा दिया जाए। तो करके इस टेस्ट को इंट्रोड्यूस किया गया है इस बार, ठीक है, ताकि हमें पता चल जाए कि कौन बंदा नशा करके इस प्रकार से इलीगली अपनी परफॉर्मेंस को इम्प्रूव कर रहा है और बाकियों से आगे निकल रहा है।
ठीक है, आप उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे इस टेस्ट का मेन रीज़न क्यों क्या है और क्यों इंट्रोड्यूस किया है। ठीक है, ताकि नशेड़ी जो हैं वो हिमाचल प्रदेश पुलिस में भर्ती ना हो पाए। बिल्कुल बंदा जो नशा नहीं करता है, बिल्कुल लीगल तरीके से दौड़ लगा रहा है, बिल्कुल अच्छे तरीके से दौड़ लगा रहा है, वही पुलिस में होगा। नशेड़ी या फिर नशा करने वाले पुलिस में नहीं होंगे। समझ गए? पुलिस की भर्ती आना बाकी है। यदि आपने जेल वार्डर का ग्राउंड टेस्ट क्लियर कर लिया है और आप रिटर्न की तैयारी कर रहे हो, आपको पता है कि अब आपका रिटर्न जो है वो जल्दी ही होगा और आप अच्छे से तैयारी कर रहे हो, आपने परखना है अपनी तैयारी को, तो आप इन मॉक टेस्ट पेपर को ज़रूर अटैम्प्ट आपको करना चाहिए। इस दिए गए नंबर पर आपने मैसेज करना है और आपने मॉक टेस्ट पेपर ज़रूर अटैम्प्ट करने हैं। यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद। आपको Him Rakshak टीम धन्यवाद करती है। और अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो चैनल को SUBSCRIBE करें, LIKE करें, ज़्यादा से बच्चों शेयर करें और अच्छा सा कमेंट करके बताएं कि आपको ये हिमाचल प्रदेश पुलिस का कदम जो है कैसा लगा है नशे की रोकथाम के लिए। वीडियो को LIKE करें और दिए गए सोशल मीडिया हैंडल्स पर हमें ज़रूर फॉलो एंड SUBSCRIBE करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अगर आपका इसके Regarding कोई और डाउट है तो आप निश्चित रूप से हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए जाइएगा। SUBSCRIBE किए बिना आपको नहीं जाना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आप खुश रहिएगा, पढ़ते रहिएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।